Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम अगेन google docs से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं विथ प्रैक्टिकल। इस वीडियो में हम ज़्यादा से ज़्यादा google docs से रिलेटेड शॉर्टकट की डिस्कस करेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो विदाउट डिले आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो आपको एंड तक देखना है क्योंकि वीडियो के एंड में आपका मॉक टेस्ट भी होगा। तो शुरू करते हैं। इससे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि google docs में जब आप काम करना चाहते हैं तो आपके पास कौन-कौन सी चीज़ें रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले हम लोग एक नए टैब को ओपन कर लेते हैं। google docs में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपका सिस्टम जो है इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए और आपके पास एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए। तो आप इस तरीके से लॉगिन कर लीजिएगा, नहीं है तो आपको जीमेल अकाउंट क्रिएट कर लेना है। फिर आपको इस नाइन मैट्रिक्स पे क्लिक करना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो गूगल के जितने भी एप्लीकेशन है यहाँ पे आपको शो होता है। जिस पे आप काम करना चाहते हैं उस पे आपको क्लिक करना है। तो हमने google docs पे क्लिक किया है। जब आप क्लिक करते हैं तो आपके पास इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पे कई सारे टेम्पलेट्स आपको दिए गए हैं, इनका यूज़ करके आप google docs में डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक कीजिएगा। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आता है। अब हम लोग आज के पहले क्वेश्चन पे मूव करेंगे और साथ ही साथ प्रैक्टिकल के थ्रू चीज़ें सीखते रहेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, numbered list and bulleted list can be inserted in Google Docs using dash menu. बताइए google docs में किस मेन्यू का उपयोग करके नंबर्ड लिस्ट और बुलेटेड लिस्ट सम्मिलित की जा सकती है, यानी कि इंसर्ट किया जा सकता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बी, फॉर्मेट मेन्यू। कैसे? तो आते हैं हम लोग google docs पे, then आपको यहाँ पे फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे नीचे देखेंगे तो बुलेट्स एंड नंबरिंग का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए नंबर्ड लिस्ट मेन्यू यहाँ पे ओपन हो गया है। फिर आप बुलेटेड लिस्ट में ये देख सकते हैं, चेक लिस्ट देखिए यहाँ पे दिया गया है। तो जिसका भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं इस तरीके से कर सकते हैं। By default size of margin in Google Docs, Google Docs में मार्जिन का डिफॉल्ट आकार क्या है, यानी कि डिफॉल्ट साइज क्या है? A one centimetre, B one metre, C one inch और डी है वन एम एम मिलीमीटर। तो आंसर क्या होगा? सी होगा। वन इंच जो होता है google docs में मार्जिन का डिफॉल्ट साइज होता है। कहाँ से आप जो है मार्जिन का साइज देख सकते हैं, तो इसके लिए आप google docs में आइएगा, then आपको क्लिक करना है फाइल पे। फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको पेज सेटअप पे क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्जिन इंचेस में दिया गया है वन वन वन, ठीक है।
How many types of margins are used in Google Docs? Google Docs में कितने प्रकार के मार्जिन का उपयोग किया जाता है? तो अभी अभी हमने आपको प्रैक्टिकल में दिखाया है कि google docs में मार्जिन के कितने टाइप है। तो आंसर क्या बनेगा? सी, फोर टाइप होते हैं। तो कौन कौन से हैं वही प्रोसेस आपको यहाँ पे भी फॉलो करना है। फाइल मेन्यू पे क्लिक करना है, देन आपको पेज सेटअप पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट, ये सभी मार्जिन के टाइप हैं। To take a new document from Google Docs which menu should use? Google Docs से एक नया दस्तावेज लेने के लिए किस मेन्यू का उपयोग करना चाहिए? यानी कि अगर आप google docs में एक नया डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं, क्रिएट करना चाहते हैं, तो कौन सा मेन्यू को आप इस्तेमाल करेंगे? आपको दिया जाता है edit, format, insert, file. Answer क्या होगा? डी, फाइल मेन्यू का इस्तेमाल करेंगे। google docs में आइए, फाइल मेन्यू पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको न्यू का ऑप्शन दिया जाता है। आपको नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो इस डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। To bold the selected text of Google Docs dash shortcut key used. Google Docs के सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में हमने देखा है कि जो भी सिलेक्टेड टेक्स्ट होता है उसे बोल्ड करने के लिए हम कंट्रोल बी का इस्तेमाल करते हैं। तो google docs में भी आप बोल्ड के लिए कंट्रोल प्लस बी का यूज करेंगे। प्रैक्टिकल देखिए, तो जिस भी टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा, देन कंट्रोल बी प्रेस करेंगे तो बोल्ड हो जाएगा। Horizontal line can be inserted using dash menu. किस मेन्यू का उपयोग करके हॉरिजॉन्टल लाइन डाली जा सकती है, यानी कि इंसर्ट की जा सकती है? तो यहाँ पे ए, बी, सी और डी दिया गया है। राइट आंसर क्या बनेगा? ए, इंसर्ट मेन्यू। तो देखते हैं हम लोग प्रैक्टिकल, क्लिक करते हैं इंसर्ट मेन्यू पे, देन आपको क्या करना है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपके पेज में एक लाइन आ जाती है। Control plus shift plus C shortcut key is used for dash. यहाँ पे शॉर्टकट की दी गई है control plus shift plus C. बताना है कि इसका यूज हम किसके लिए करते हैं। A explore, B word count, C compare document और डी है सिटेशन। आंसर क्या होगा? बी, वर्ड काउंट के लिए हम shortcut key control shift plus C का यूज करेंगे। इसी से रिलेटेड एक और प्रश्न देखिए, word count command can be used from dash menu. Word count command का उपयोग किस मेन्यू में जाकर किया जा सकता है? तो यहाँ पे दिया गया है ए इंसर्ट, व्यू, फॉर्मेट और डी है टूल्स। आंसर बनेगा डी टूल्स। तो आते हैं google docs पे, क्लिक करते हैं टूल्स पे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं सेकंड में देखिए वर्ड काउंट का ऑप्शन दिया गया है। तो आप वर्ड काउंट के लिए या तो टूल्स में आके यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं या शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस सी का यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम में या तो शॉर्टकट की पूछेगा या फिर पूछेगा कि किस मेन्यू से जाकर कर सकते हैं, तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। To change the name of Google Docs dash command should be chosen. Google Docs का नाम बदलने के लिए किस कमांड को चुना जाना चाहिए? पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि जब हम google docs ओपन करते हैं तो फाइल का जो डिफ़ॉल्ट नेम होता है वो अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट होता है। उस नेम को आप अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं। तो चेंज करने के लिए आप इनमें से कौन सा पाथ फॉलो करेंगे? तो राइट आंसर बनेगा ए, फाइल देन रीनेम करना है आपको। तो google docs पे आते हैं, यहाँ पे देखिए अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट फाइल का नेम है। जैसे ही आप इस पे कर्सर ले जाएंगे ना तो रीनेम का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि शो कर रहा है कि आप इसे रीनेम कर सकते हैं। तो इस पर डबल क्लिक करके इसे रीनेम किया जा सकता है, लेकिन हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलेंगे तो हमें फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रीनेम का ऑप्शन दिया गया है। To increase indents of Google Docs dash shortcut key used. Google Docs के इंडेंट को बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे शॉर्टकट की दी गई है ए, बी, सी और डी। करेक्ट आंसर क्या होगा? C, control plus close square brackets का यूज हम करते हैं इंडेंट इंक्रीज करने के लिए। अगर एग्जाम में पूछता है dash shortcut key is used to decrease the indent of Google Docs, यानी कि google docs में इंडेंट को कम करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की आप इस्तेमाल करेंगे, तो आंसर बनेगा D, control plus open square brackets. अब हम लोग प्रैक्टिकल देखते हैं कि ये इंडेंट होता क्या है और इसे हम लोग इंक्रीज और डिक्रीज कैसे करते हैं। तो google docs पे हम लोग आ चुके हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे पैराग्राफ लिखे गए हैं। तो जिस भी पैराग्राफ के इंडेंट को आप इंक्रीज और डिक्रीज करना चाहते हैं इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ पे इंडेंट को डिक्रीज और इंक्रीज करने का विकल्प दिया गया है, साथ ही साथ आपको शॉर्टकट की भी दिखाया जा रहा है। तो हम लोग पहले इंडेंट को इंक्रीज करेंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा पैराग्राफ है ना ये राइट की तरफ शिफ्ट हो रहा है। डिक्रीज कीजिएगा तो लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होगा। तो इस तरीके से आप इंडेंट को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं और यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट से रिलेटेड इमेज इंसर्ट कर सकते हैं, जिससे आपका डॉक्यूमेंट और अच्छा लुक देता है। To create a duplicate copy of Google Docs which command should choose. Google Docs की डुप्लीकेट कॉपी बनाने के लिए किस कमांड को चुनना चाहिए? तो यहाँ पे ए, बी, सी और डी दिया गया है। आंसर होगा ए, मेक आ कॉपी। पिछले वीडियो में हमने आपको एक क्वेश्चन कराया था, जब आप google docs के लिए मेक आ कॉपी विकल्प का उपयोग करते हैं तो क्या होता है? तो करेक्ट आंसर था ए, It creates a new Google Docs with the same content. Make a copy विकल्प क्या करता है? सेम कंटेंट के साथ एक नई google docs क्रिएट करता है, यानी कि सेम कंटेंट है तो एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट कर रहा है। यही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में इस तरीके से भी पूछ सकता है कि एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करने के लिए आप कौन सा कमांड चुनेंगे, तो आंसर होगा मेक अ कॉपी। प्रैक्टिकल देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग google docs पे आ चुके हैं और हमारे फाइल का नेम है अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट और यहाँ पे ये कंटेंट दिया गया है। इसका डुप्लीकेट करने के लिए हमें फाइल पे क्लिक करना है, देन आपको मेक अ कॉपी पे क्लिक करना है। नई डॉक्यूमेंट जो क्रिएट हो रही है उसका जो भी फाइल नेम देना चाहते हैं यहाँ पे आप दे दीजिएगा, देन आपको मेक अ कॉपी पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो गई है। ये था हमारा फर्स्ट वाला और ये है हमारा सेकंड वाला। कंडीशन क्या है, दोनों में कंटेंट सेम है। What is the difference between download and export in Google Docs? Google Docs में डाउनलोड और एक्सपोर्ट के बीच क्या अंतर है, दोनों में क्या डिफरेंस है? A, download is used for Google Drive files while export is used for non Google Drive files. ये तो ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। बी देखिए, download saves the document to your computer while export saves it to a flash drive. यानी कि अगर आप डाउनलोड का यूज़ करते हैं तो ये आपके कंप्यूटर में डॉक्यूमेंट को सेव करता है, लेकिन एक्सपोर्ट का यूज़ करने से ये फ्लैश ड्राइव में सेव करता है। सी है, export saves the document to your computer while download saves it to a different format. यानी कि अगर आप एक्सपोर्ट का यूज़ करते हैं तो ये डॉक्यूमेंट को आपके कंप्यूटर में सेव करता है, जबकि डाउनलोड जो है डिफरेंट फॉर्मेट के साथ में सेव करता है। डी है देयर इज नो डिफरेंस, यानी कि दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम है। तो आंसर क्या होगा? सी होगा। एक्सपोर्ट जो है आपके कंप्यूटर में डॉक्यूमेंट को सेव करता है, जबकि डाउनलोड डॉक्यूमेंट को डिफरेंट फॉर्मेट के साथ सेव करता है। पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि आप google docs की फाइल को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आंसर क्या था? हम लोग फाइल में जाते हैं, फिर डाउनलोड्स पे क्लिक करते हैं, तो वहाँ पे आप जितने भी फॉर्मेट में google docs के फाइल को कर सकते हैं कन्वर्ट, सारे फॉर्मेट आपको दिखाए जाते हैं। वही चीज़ यहाँ पे दिया गया है। What is voice typing in Google Docs? Google Docs में वॉइस टाइपिंग क्या है? A, a tool for creating voice memos, voice memos create करने का एक टूल है। B, a tool for creating animations. C, a tool for creating video recordings. And D is a tool using your voice to add text. Right answer क्या होगा? डी।
वॉइस टाइपिंग जो है एक टूल है जो आपके वॉइस का यूज़ करके google docs में टेक्स्ट ऐड करता है। google docs में यहाँ पे अगर आपको टेक्स्ट ऐड करना है तो आप क्या करते हैं, सिंपली टाइपिंग करते हैं, टाइप करके कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपके पास है कि आप वॉइस टाइपिंग का यूज़ कर सकते हैं। तो वॉइस टाइपिंग इस तरीके से आता है, यहाँ पे जो भी आप बोलेंगे वो टाइप होगा। आगे हम इसे शॉर्टकट की की मदद से देखेंगे कि आप इसे कैसे ला सकते हैं। To underline the selected text of Google Docs dash shortcut key used. Google Docs के सिलेक्टेड टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हमने देखा है कि अंडरलाइन के लिए हम कंट्रोल प्लस यू का यूज इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पे भी आप कंट्रोल प्लस यू यूज कर सकते हैं। तो जिस भी पैराग्राफ, टेक्स्ट, सेंटेंस कह लीजिए, अंडरलाइन करना है, सिलेक्ट करना है, फिर आपको कंट्रोल यू प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन आ गई है। To break, to page break which shortcut key used. Page break करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो आंसर है ए, कंट्रोल प्लस एंटर की। तो कंट्रोल एंटर की मदद से आप पेज ब्रेक कर सकते हैं। जहां से पेज ब्रेक करना है वहां पे आपको कर्सर लेके जाना है, फिर कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस कीजिएगा तो वहां से पेज ब्रेक हो जाएगा। यहाँ पे देखिए कंट्रोल प्लस एंटर आपको प्रेस करना है। तो पेज ब्रेक के लिए आप इंसर्ट में आइएगा। इंसर्ट में आने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं पेज ब्रेक का ऑप्शन दिया गया। ब्रेक पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो पेज ब्रेक मिलेगा। तो कंट्रोल प्लस एंटर की मदद से पेज ब्रेक होता है। Control plus shift plus Y shortcut key is used for dash command. इस शॉर्टकट की का यूज हम किस कमांड के लिए करते हैं? कमांड के नेम है डिक्शनरी, सिटेशन, कंपेयर डॉक्यूमेंट और डी है वर्ड काउंट। तो आंसर बनेगा ए, डिक्शनरी के लिए हम control plus shift plus Y का इस्तेमाल करते हैं। प्रैक्टिकल देखिए, आपको जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो नीचे यहाँ पे आपको आना है डिक्शनरी का विकल्प दिया गया है और शॉर्टकट की भी आपको साथ में दिखाया जा रहा है control shift plus Y. In Google Docs what is a table of contents? Google Docs में टेबल ऑफ कंटेंट्स क्या है? ए, बी, सी और डी दिया गया है जो आपको रीड करना है। हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं। B, a summary of the document section. Document के सेक्शन का एक समरी होता है table of contents Google Docs में।
To right text alignment dash shortcut key used. Right text alignment के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा A, control plus shift plus R. Justify के लिए हम control plus shift plus J का यूज़ करते हैं। Control plus shift plus E इस्तेमाल होता है सेंटर के लिए और control plus shift plus L का यूज़ हम करते हैं लेफ्ट टेक्स्ट अलाइनमेंट के लिए। एक बार प्रैक्टिकल देख लेते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। तो यहाँ पे कई सारे पैराग्राफ दिए गए हैं, जिस भी पैराग्राफ के अलाइनमेंट को आप चेंज करना चाहते हैं इस तरीके से सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस करते हैं तो कुछ भी काम नहीं करेगा, क्योंकि कंट्रोल शिफ्ट एल यूज होता है लेफ्ट टेक्स्ट अलाइनमेंट के लिए जो डिफ़ॉल्ट होता है। तो डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट है तो कोई काम नहीं करेगा। अभी हम कंट्रोल शिफ्ट आर जैसे ही प्रेस करेंगे तो हमारा टेक्स्ट का अलाइनमेंट राइट में शिफ्ट हो गया है। कंट्रोल शिफ्ट ई से होता है सेंटर और कंट्रोल शिफ्ट जे से क्या होता है जस्टिफाई। जस्टिफाई से हमारा पैराग्राफ जो है दोनों साइड से बिल्कुल इक्वल दिखता है। इन पैराग्राफ को आप देख सकते हैं और इस पैराग्राफ को देखिए क्या डिफरेंस है। फिर आते हैं कंट्रोल शिफ्ट एल, तो ये लेफ्ट में इस तरीके से शिफ्ट हो जाता है। तो इस तरीके से आप इनका यूज कर सकते हैं। Control plus Y is shortcut key for dash command. Control plus Y किस कमांड के लिए यूज होता है? तो आंसर होगा डी, रीडू के लिए। Header and footer can be inserted using dash menu. Header और फुटर को किस मेन्यू के प्रयोग से इंसर्ट किया जा सकता है? फाइल, व्यू, फॉर्मेट या फिर इंसर्ट। तो आंसर होगा इंसर्ट। तो आते हैं प्रैक्टिकल के लिए। इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करते हैं। नीचे आपको यहाँ पे आना है, हेडर एंड फुटर्स का विकल्प दिया गया है। इस पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो हेडर इसकी शॉर्टकट की, फुटर और इसकी शॉर्टकट की साथ में दी गई है। आप शॉर्टकट की का भी इस्तेमाल करके इंसर्ट कर सकते हैं और इस पर क्लिक करके भी कर सकते हैं। Which option used to insert image in Google Docs? Google Docs में इमेज डालने के लिए किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है? अगर आप कोई भी इमेज इंसर्ट करना चाहते हैं तो आपको इंसर्ट मेन्यू का इस्तेमाल करना होगा। प्रैक्टिकल के लिए आइए google docs में इंसर्ट पे क्लिक कीजिए। सबसे फर्स्ट में यहाँ पे इमेज का विकल्प दिया गया है। जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ रहे हैं। अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर, यानी कि कोई भी इमेज जो है आप कंप्यूटर से अपलोड कर सकते हैं।
या फिर वेब पे सर्च कर सकते हैं। अगर आपने कोई इमेज ड्राइव में रखा है उसे भी आप इंसर्ट कर सकते हैं, फोटोज से ले सकते हैं, यूआरएल की मदद से ले सकते हैं और कैमरा के थ्रू भी ले सकते हैं। तो ये सारे पाथ दिए गए हैं जहां से आप किसी भी इमेज को अपने सिस्टम में इंसर्ट कर सकते हैं। Dash shortcut key used to strike through selected text in Google Docs. Google Docs में सिलेक्टेड टेक्स्ट को स्ट्राइक थ्रू करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे सबसे पहले शॉर्टकट देखिए डी होगा, अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस फाइव। जब इसे आप साथ में प्रेस करते हैं तो जिस भी पैराग्राफ को स्ट्राइक थ्रू करना चाहते हैं पहले सिलेक्ट कर लीजिए, आप प्रेस कीजिए अल्ट शिफ्ट फाइव, तो देख सकते हैं इस तरह से आपका जो है पैराग्राफ कट चुका है। इसी को कहते हैं strike through. Control plus F is the shortcut key which is used for. Control plus F जो है एक शॉर्टकट की है जिसका प्रयोग हम किसके लिए करते हैं ये आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या होगा? यस, डी होगा, फाइंड एंड रिप्लेस के लिए। In paragraph style formatting dash type of headings. Paragraph style formatting में कितने प्रकार के हेडिंग्स होते हैं? थ्री, टू, फोर, सिक्स। तो आंसर बनेगा डी, सिक्स टाइप के होते हैं। प्रैक्टिकल देखिए, तो आपको क्लिक करना है फॉर्मेट पे। फॉर्मेट पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं पैराग्राफ स्टाइल्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स हेडिंग्स दिए गए हैं। Which shortcut key is used to check out non printing characters? Non printing characters को चेकआउट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ए, बी, सी या फिर डी। बी होगा, control plus shift plus P. यहाँ पे आते हैं हम लोग, ये जो आप देख रहे हैं ना इसी को कहते हैं नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर। ये जब आप इसे प्रिंट कीजिएगा तो ये नहीं आता है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले इसे हटा देते हैं और आते हैं व्यू टैब पे। व्यू टैब पे आप देख सकते हैं शो नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स और इसकी शॉर्टकट की दी गई है कंट्रोल शिफ्ट पी। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स जो है ये आ जाते हैं। अब आप जब इस पेज को प्रिंट कीजिएगा ना तो ये प्रिंट में नहीं आएगा। To go one step backward in Google Docs dash shortcut key is used. Google Docs में एक कदम पीछे जाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा अंडू कमांड। यहाँ पे अंडू कमांड दिया गया है और शॉर्टकट होता है इसका कंट्रोल प्लस जेड। एग्जाम में ये क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा गया है। तो अंडू होता है वन स्टेप बैकवर्ड और रीडू होता है वन स्टेप फॉरवर्ड, तो दोनों याद रखिएगा। Dash is the shortcut key to print Google Docs on the printer.
प्रिंटर पर google docs को प्रिंट करने की शॉर्टकट कुंजी है कंट्रोल प्लस पी। तो कंट्रोल पी से आप google docs को प्रिंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस पी, या फिर आप यहाँ पे फाइल मेन्यू पे जाके नीचे सबसे दिया गया है प्रिंट का विकल्प, यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका पेज दिखाया जाता है। जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो ये प्रिंटिंग स्टार्ट होगा। To change text case, upper case, lower case and title case, dash menu used. Most important question है, अच्छे से समझिए और देखिएगा प्रैक्टिकल के साथ। टेक्स्ट केस बदलने के लिए अपर केस, लोअर केस और टाइटल केस किस मेन्यू का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? डी, फॉर्मेट। प्रैक्टिकल देखिए, तो यहाँ पे जब भी हम लोग टाइपिंग करते हैं तो बिल्कुल इसी तरीके से हमारे टेक्स्ट का जो है केस होता है, यानी कि पहला वर्ड जो है कैपिटल होता है, फिर सब स्मॉल होते हैं, फुल स्टॉप के बाद फिर से एक वर्ड कैपिटल होता है, फिर सारे स्मॉल होते हैं। अब इसके केस को चेंज करने के लिए इनमें से चाहे जिस भी पैराग्राफ को तो सिलेक्ट कीजिएगा, फिर आपको फॉर्मेट पे क्लिक करना है। फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद सीधे नीचे आपको आना है, यहाँ पे देखिए कैपिटलाइजेशन, इस पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको दिखाया जा रहा है lower case, upper case, title case. तो लोअर केस में क्या होता है, पूरा का पूरा जो हमारा पैराग्राफ रहेगा वो स्मॉल में रहेगा, अपर केस में पूरा कैपिटल में रहेगा, टाइटल केस में क्या होता है ये आप देख लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पैराग्राफ का हर एक वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर जो है कैपिटल में है, तो इसे कहते हैं टाइटल केस। क्लियर है? चलिए, how does smart compose suggest text in Google Docs? Smart compose Google Docs में टेक्स्ट का सुझाव कैसे देते हैं? A, by scanning the entire internet for related information, यानी कि रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए पूरे इंटरनेट को स्कैन करके। B, by copying and pasting text from other documents, दूसरे डॉक्यूमेंट से टेक्स्ट को कॉपी और पेस्ट करके। सी कहता है based on the users previous writing in Google Docs, Google Docs में यूजर के प्रीवियस राइटिंग के आधार पर। और डी है by analysing the users browsing history, user के ब्राउजिंग हिस्ट्री का एनालिसिस करके। तो आंसर यहाँ पे बनेगा C, based on users previous writing in Google Docs. Smart compose Google Docs में टेक्स्ट का सजेशन देता है Google Docs में यूजर के प्रीवियस राइटिंग के आधार पर। To check spelling and grammar press. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि अगर आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक करना हो तो किस मेन्यू से जाके करते हैं। यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर आपको चेक करना है लेकिन शॉर्टकट की की मदद से। तो राइट आंसर बनेगा B, control plus alt plus X. Practical देखिए, तो यहाँ पे जैसे ही आप कंट्रोल अल्ट एक्स प्रेस करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर जो है डायलॉग बॉक्स ओपन होता है और आपको दिखाया जा रहा है no available suggestions to review, यानी कि जो पैराग्राफ लिखा गया है बिल्कुल सही है, इसीलिए आपको कोई सजेशन नहीं दिया रहा, जा रहा है। अगर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक होता या कोई स्पेलिंग में मिस्टेक होता तो यहाँ पे आपको दिखाया जाता और उससे रिलेटेड आपको सजेशन भी दिए जाते। या फिर आप क्या कर सकते हैं, टूल्स में जाएंगे तो फर्स्ट में ही स्पेलिंग एंड ग्रामर्स का विकल्प दिया गया है और यहाँ पे देखिए शॉर्टकट की भी, तो ये भी आप याद रखिएगा, टूल्स से कर सकते हैं या शॉर्टकट की से कर सकते हैं। Control plus C is shortcut key for dash command, तो कंट्रोल सी का यूज कॉपी कमांड के लिए करते हैं। इसके बाद देखिए, how can you increase the font size of selected text by one point every time. क्या मतलब है, आप सिलेक्टेड टेक्स्ट का फॉन्ट साइज हर बार एक बिंदु कैसे बढ़ा सकते हैं। एक बिंदु का मतलब है कि जब आप जो फॉन्ट का साइज होता है उसे इंक्रीज कीजिएगा google docs में, तो सपोज डिफ़ॉल्ट 11 है तो साइज पे क्लिक कीजिएगा तो 12 होगा, फिर 13 होगा। तो यहाँ पे शॉर्टकट की की मदद से भी आप वन पॉइंट एवरी टाइम कर सकते हैं। सबसे पहले इसका शॉर्टकट देखिए क्या होता है, तो आंसर होगा A, by pressing control plus shift plus dot. और इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन देखिए, what is the shortcut to decrease the font size in Google Docs. Google Docs में फॉन्ट साइज कम करने का शॉर्टकट क्या है, तो करेक्ट आंसर होगा B, control plus shift plus comma. Practical देखते हैं हम लोग। इसके लिए हम लोग आते हैं google docs में। तो इस पैराग्राफ को हमने सेलेक्ट कर लिया है, अभी इसका साइज जो है तेरह है, थर्टीन है। यहाँ पे प्लस पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो देखिएगा फोर्टीन होगा, फिर क्लिक कीजिए फिफ्टीन होगा और माइनस पे क्लिक कीजिएगा तो वन पॉइंट एवरी टाइम जो है डिक्रीज हो रहा है। और इसी को आप प्रैक्टिकल की मदद से कर सकते हैं। इंक्रीज के लिए कंट्रोल शिफ्ट डॉट और डिक्रीज के लिए कंट्रोल शिफ्ट कॉमा, ठीक है। अब इसके बाद होता है आपका मॉक टेस्ट, जिसमें आपको फाइव क्वेश्चन दिए जाएंगे। फाइव में से आप कितने सही कर पाते हैं वीडियो के एंड में बताना है। पहला है to left text alignment dash shortcut key used. बताइए, टेक्स्ट का अलाइनमेंट लेफ्ट में आपको शिफ्ट करना है, जो सेंटर में हो, राइट में हो या जस्टिफाई हो तो। तो आंसर क्या बनेगा, कंट्रोल शिफ्ट एल। दूसरा देखिए, control V is shortcut key for dash command. तो google docs में कंट्रोल भी शॉर्टकट की का यूज किस लिए करते हैं?
आपने बिल्कुल सही सोचा है, ए पेस्ट के लिए। थर्ड क्वेश्चन देखिए, to add text boxes और shapes to your document you will need to dash. अपने डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट बॉक्स या शेप्स जोड़ने के लिए यानी कि ऐड करने के लिए आपको किसकी नीड होगी? तो यहाँ पे दिया गया है, फटाफट से रीड कीजिए फिर आंसर बताइए। पिछले वीडियो को अगर आपने देखा होगा तो आपने सही आंसर सी चुना होगा, insert or drawing. Insert or drawing में जाके आप टेक्स्ट बॉक्स हो या शेप्स हो अपने डॉक्यूमेंट में ऐड कर सकते हैं। फोर्थ देखिए, which command would you use to double space the text in your document. अपने डॉक्यूमेंट में आप टेक्स्ट को डबल स्पेस करने के लिए किस कमांड का उपयोग करेंगे? तो कमांड के नेम है justify, increase indent, line spacing, bulleted list. Double space करना है टेक्स्ट को, ये भी हमने पिछले वीडियो में प्रैक्टिकल आपको दिखाया था, तो इसके लिए आपको लाइन स्पेसिंग का यूज़ करना होगा। उम्मीद करते हैं आपने सही आंसर चुने होंगे। अब देखिए fifth, to start voice typing in Google Docs press. Google Docs में आपको वॉइस टाइपिंग जो है स्टार्ट करना है, शुरू करना है, तो आप कौन सी कुंजी प्रेस करेंगे, ए बी सी या फिर डी? तो आंसर क्या बनेगा, Control plus shift plus S. इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, google docs में जो है कीबोर्ड की, कीबोर्ड का यूज़ किए बगैर टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। तो फाइव में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है वीडियो कमेंट में लिख के बताइए। वीडियो कैसा लगा ये भी आपको बताना है। आ, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको इन सभी वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे चैनल पे जाके ज्वाइन बटन पे क्लिक कीजिएगा, वहाँ से आपको पीडीएफ।